हाथ की हथेली को, ऐसा रगणे, ओम, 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 शरीर में जिस अंग में रोगों पीड़ा हो, लगाए, रोग और पीड़ा भागे, कर दो हम पीड़ा हो, और एक दो मिनट लगा दिया, दो चार बार, आखो के रोग, शमन, किड्नी में गड़ड़ा है, हाथ कम जूर है, तो तुमारे हथेली में भी उस आत्मिशक्ति की, जैसे माचिस दियासलाई में गंदगोता है, ने रगणे से तो तो तुमारे हथेली मे अजी आप पैदा होती, ऐसे इश्वरीय चेत्मा, ओम, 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 जगी. तोड़ी सी जीव बाहर करदी, सेटधर्द मिटाने के लिए. तो शरीर के जिस अंग में कमजोरिया, रोग, अथवा तो यो रगा कि फिर अपने चेहरे पर ही हाथ कुमादिया, आखों पर, चेहरे पर, रोनक बड़ेगी, आखो पर घुमाया चेहरे पर घुमाओगे तो चेहर आ प्रभावशाली आखो पर घुमाओगे दर नेत्र जोति की माठे पर घुमाओगे स्वम्रण शक्ति बड़ेगी याद शक्ति बड़ेगी जहां चोटे रखते हो याद शक्ति बढ़ने मुफफत में, नहीं तो तीन काजू पर शेह द्रगण के सुबह खूब चबा के खाये, शरीर बल और सुम्रुति बढ़ती, सुम्रुति बढ़ने के और कई उपाये, लेकिन सब खाने पीने के खर्चे के, ये तो ऐसा ही है, बैगवान की शक्ति से सु खूपका बबाइब से स्बाइब साषण